जै माता जी, दर्ष महाविद्या शर्णी में आपका स्वागत है आज हम दर्ष महाविद्या की दूसरे देवी के बारे में जानेंगे यह देवी को शिव की माता भी कहा जाता है यह वो देवी है जीन होने बालक के रुप में महादेव को दूद का पान कराया था आपने हमारे दश महाविद्या शेरी में पिछली एपिसोड में माता महाकाली के बारे में जाना अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन पे क्लिक करें और शेनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें दस महाविद्या में तारा देवी का सन दूसरा है अत इन ही रितिया भी कहते है तारा देवी का प्रवद की पस्यम बाद में चोड़न नमक नदी के तटपर हुआ था महाकाल सहीता के गामकला खण में तारा रहाष्य में मतार का प्रवद्या वर्डन है समुद्र मंधन के समय हला हल विष निकला तब उस शीव द्वरा विष का पान किया गया तब उनके सालरिक पीडा के निवरण है तु माता तारने हुन है माता के सोरूप में अमरुत में दुप्ट का पान कराया जिसकी कारण बगवान शीव की समस्त सालरिक पीडा से मुक्ती मिली इसलिए माता को शीव शंकर की माता भी माना जाता है बगवान शीव की माता के रुप में होने की कारण वह जगन माता भी माने जाता है कुष्ट रूसी ने देवी के साथना सिखी थी वसिष्ट जी ने बैदीक रूप से तरह साथना करके देवी को पिसन करना चाहा पर विध्या सिद्ध नहीं हो पाई तब उन्होंने विध्या को शापित कर दिया शांत होने पर देवी ने उनिहा का अश्वनी द्वारा इनकी उपासना तांत्रिक पदती जिससे की चिलाचार की तहत करने की सलाह दी जब वसिष्टम उनिने यह पदती अपनाई तब वसाधन सिद्ध होई कृष्णा अतार के बाद इस विध्या के स्वयम सापोधर होना कहा गया इसलिए कलुग में ये तुरंत प्रभावसाली साधना है माताकाब बीज मंत्र वदू के समान फलदाई होने करण वदू बीज भी कहा जता है बगवती तारा के तीन सुरूप है तारा, एक जटा और नील सरस्वती शीव के दस अवतार में दूसरा दुद्र अवतार है तारकेश्वर, जिसे तारकेश्वर के नाम से जने जता है यही तारकेश्वर सीव की सक्थी को देवी तारा मना जता है देवी भ्रह्मत एककत्व देनी वाली है, इसलिए देवी को एक जटा मना जता है जो शिवजी को अपनी पिंगल चटा में धारन करती है देवी अपने भक्तों को मृत्यु परांत अपने चटाओं में से विराजित अक्षोप्य सिव के स्थान पर प्रदान करती है ब्रोहन निल तंत्रगंथों में विशेश्वरूप की चर्चा है हाई गरिव का वद करने के लिए देवी ने निला वीगर प्रगट किया इसलिए देवी को निल सरसती कहते है निल सरसती के रुप में माता भक्तों को वाक्षक की प्रदान करती है देवी संपुन ब्रह्मान के समस्त ग्यान की ग्याता है संपन ब्रहमान में जो भी ग्यान इधर उदर विखरा हुआ है उन सब को इकतरित करने पर जिसे ग्यान की उत्पत्ती होती है वही नील सरस्ती है देवी परम घ्यानी है। अपने असदर्ण घ्यान से परिणाम सुरूप शवक को शीर सुरूप में मता परिवर्दग करने में समर्थ है। दिनी तारा उग्र होने की कारण इन्हें उग्रतारा कहा जता है माता बयानक से बयारक संकोटो में सादक को सुरक्ष रखती है बागवते तारा की उपासना तंत्रुक्त पदति से होती है जिसे आगमुक्त पदति भी कहते है इनकी और पास्ट प्रासे सादक भुरुवस्पति समान विदवान हो जता है देवी का निवास्थान गोर्ष मसान है जहां सर्वद चिता जलती रहती है ज्वलंद चिता के उपर माताव आगंबर पहन पर खड़ी है देवी प्रत्या निट मुद्रा में खड़ी है प्रत्या निट मुद्रा यानि दाइने पर आगे किये हुए युद में लड़ने है तो की गई मुद्रा देवी शव पर बैठते हैं देवी के मस्तक पर पंज कपालों से सो सजित मुकुट है माता के तिन नेत्र हैं माता के दन्त पक्ती विकट बोर अठासे करने के कारण देवी अर्तिंत उग्र प्रतित होती है देवी गोट नीले वर्ण की है माता नर अस्थियों से बनी महाशन्ख भमाला धरन करते है देवी की सनीच से सर को लिटे हुए है सिर के बाल उन्जे बिखरे हुए भेंगर प्रदित होते है देवी चारों हाथों से युपते हैं कथा नेल कमल, खपर, कैची और तलवा धरान करते है मता की चारों और सियार गिदर कुट्ते इत्यादी जीर देखे चते है बाल तरम की वजरयान शाखा में देवी तारा की कल्पना की गई है देवी को मुप्ती की जननी के रुप में मनता दी गई है मता तारा को अवलो की तेश्वर का अस्ती रुप मन जता है तरह देवी को जापन में तारा बुसत्सू तथा चिन में जुओ लुओ पुसा कहा रता है बौधतर में विभीन तरह देवी के स्वरुप के वर्णन है जैसे कि उग्रतारा, खदीरवनी तारा, शडबुजी स्टतारा, बश्य तारा, लाल तारा, आदी इन में से हम उग्रतारा के वर्णे में जालेंगे यह देवी की आग्रुती अध्यन्त भेहनकर होती है तीन आखो वाली इंस देवी, चतरवजी स्रुप में, हाथों में, कटार, कमल, कर्तरी, इवं कपाल धरन किये मानवश अपर, प्रत्यालेज आसन में नर्मुन माला पहने प्रदर्शित करने का विदान है खदिर्वनी तारा, खरित वर्ण की इस देवी के दो मुख है माता के बाय हाथ में नील कमल प्रदर्शित होता है, तथा दाया हाथ वर्द मुद्रा में स्थे रहता है शड बोजी, सित तारा, देवी तारा का यह तीन मुख तथा छे बोजर वाला स्वरूप है माता के यह स्वरूप का वर्ण स्वेत है, दाहीने हाथ में अक्षमाना, एवं बान तथा बाय हाथ में कमल, एवं एक धनुष्ठी थेता है वश्ठ तारा, देवी को संस्कृत में श्याम ताराथ तथा तिपति में संग्रोल लजंग कहते हैं इन्हें कुछ लोग मोल तारा देवी भी मानते हैं, यह देवी कमल के सिहासन पर बटे हुए है तथा हाथ में एक नीली कमल को पकड़े हुए है लाल तारा यह माता का सौम्मे रूप है यह देवी का सुरूप खास कर प्रेम और करुणा तथा अकरशन की देवी को मना जाता है लाल तारा देवी खास कर प्रेमियों के द्वारा पूझे जाते है इस देवी की आराधना कर महिला प्रेम में वशिकरन हित्तु करती है माल लाल तर अत्यन्त मनमुभक सुरुदारी है यहां आता ज्यादो टोना दातीन शाकीने से मुक्ति दिलाने वाले देवी है लाल तरा की साधना पद्म संपवदरा येशे शांग्याल को दी गई थी हाचीन में तरा देवी की आराधना होने का वलन प्राप्त होता है महाचीन अर्थात आज का तीबत तीबत को साधना का गण मल जटा है तीपति लामा तथा गुरुओं के पास साध्नाओं के विशिष्ट तथा दोरलप विदिया आज भी उपलब्ध है तीपति साध्नाओं का सर्विशिष्ट होने के पीछे का कारण इनकी अरद्य देवी मनि पद्मा है देवी का आसिरवाद है मनि पत्म देवी तारा का ही तिव्वती नाम है देवी की आराधना से असंबव भी संबव होता है तारा महाविद्या की साधना कठोर साधना है इंक साधना में किसी भी प्रकार की नियोवों में शितलता होने पर साधना सफल नहीं हो बाती महाकल सहीता में काम कला खंड में तारा रहश्य वणत है जिसमें तारा देवी के उपासा का विशेश महात्व है चैतरमास की शुकल पक्ष की नवमित थीकी रातरी को तारा रातरी कहते है देवी तारा के भैरण को अक्षोब्य शिव कहते है बीना किसी शोब के हलाहल विष्का पान करने वाले शीव को ही अशोब बे शीव कहते है। देवी पूरो दिशा का प्रदिमिद्व करते हैं, मता का वाहन गीदर है। ये तरा स्विसान में उनिवास करते हैं। तामसे गथा अविद्वन्शक प्रव्प्रत्य से सबंदित रखने वाले देवी देवदा, उनका निवास्तान स्मसान भूमी होता है, जहां पंच महाबुच्य निर्वित्ते अपने अपने चत्वा में मिल जाते हैं, देवी की साधना एक लिंग श्रीव मरंदिर और थाथ पांच कोस के मध्य एक ही शिवलिंगों वहाँ पे करने का विदान है, इसके अलावा स्मसान भूमी, चोराहे, सवार्शन ये नर्मुड आसन पे गले तक जर्में खड़े होकर या वन्मी करने का विदान है, इन सानों पर देवी की साधना शिग्र फलदाई होती है, तारा वच्छ सुख्य के अनुसार देवी की साधना कुमलासन पर्थत जिसका मुंडन सुख्य का नव हुआ हो, वैसे बानक के शव के आसन पे करने का विदान है, इसके अलावा कंबल या कुशचन का प्रयवग होता है, वस साधत को सदा ही देवी की सुम्मे रुप में साधना पूजा करने चाहिए, देवी को लालवा पीले फूल, मीले फूल, नारियल एवन चोमुखा दिपक चड़ाने से देवी पसंद होते है, तारा नाम से ग्यात होता है कि यह तारने वाले देवी है, माता महा विद्या में दूसरे स्थान पर पित्यमान है, देवी अपने वक को बाक्षप्ति प्रदान करने त था, भहयंकर विपत्तियों से भक्त की रक्षा करने में समर्थे, वैदिनाद दाम के परवदिशा में उत्तर वाहिनी द्वारी कणनति के परवितर्पर, महासमशान में, शुएत शुइमूल के व्रक्षि के मूल में सरी देवी का तिसरा इतर गिर्बाmen था कोई ब्रानी पाप से कश्ट भूग रहा है वो जैसे ही रदय से तारा पुखारता है माता अपने बक्त की रदय से की गए प्रतना सुनकर बक्त को प्रेताप से मुक्त कर लेती है इसलिए कहा गया है जिशे सीव भी तार नहीं सकते है उन्हें तारा तारे नी तारती है जय तारा देवी आशा है आपको आज की प्रसुती पसंद आए चैनल को लाइक शेर इन सब्सक्राइब करें नमस्कार